तो दोस्टों कियी बार आपको भी अपनी डेली लाइफ में इस तरह के जो sentences होते हैं उन्हें बोलें के जोटपड़ी होगी जैसे की तो क्या तुम मुझे मारोगे या फिर तो क्या तुम मुझे धोका दोगे या फिर तो क्या वह progress नहीं आएगा तो इस तरह के जो sentences होते हैं जिन में हम बोलते हैं तो क्या तो इसको हम Hindi से English में किस तरह से translate करते हैं और किस तरह से इसके structure को बनाते हैं तो चले इस वीडियो में जान लेते हैं तो दोस्तो अब बात करते हम ऐसे sentences को बनाने वाले structure को उपर जिसमें आपको यूज करना है so will का अब देखे so will का आप किस तरह से यूज करोगे सबसे पहले आपको लिखना है अपना so उसके बाद आपको लिखना है will और उसके बाद आपका जो subject है वो इसमें आ जाएगा और उसके बाद आपको इसमें वर्व की यूज करना है जो आपकी वर्व होगी वो हमेशा वर्व की First warm का ही यूजे कiki right क्योंकि विल के साथ हमेशा वर्व की Firstystem भी आती है और उसके बाद आपका जो भी और अफTC भी एंफ से याफ को इसमें लिख देने तो तब दोस्तो cleaned मेनिंग है वो निकलेगा तो क्या तुम या फिर तो क्या है वह आपके सब्जेक्ट पर डिपेंड करेगा तो चलिए एक्जामपल की हेल्प से इसे और ज्यादा अच्छे से हम समझ लेते हैं तो हमारा पहले एक्जामपल देखिए तो क्या तुम मुझे बारोगे इसकी और उसके बाद मीश में आपका अब्जेक्ट है अब देखिए तो क्या तुम नाचोगे यहां पर देखिए इसकी इंग्लिस क्या होगी सो विल्यू डांस या फिर तो क्या तुम रोगे इसकी इंग्लिस देखिए क्या होगी सो विल्यू क्राइए तो इस तरह की जो सेंट पढ़ाओगे तो क्या तुम उसे पढ़ाओगे तो यह आपको हिंदी से इंग्लिस में ट्रांसलेट करना है और आपको कमेंट बॉक्स में इसका बताना है तो फ्रेंड्स अर्दी आपने हमारी अभी तक एडवांस प्लेलिस्ट को चेक नहीं किया है तो आप हमारे चैनल पर